Hello everyone, welcome back to my channel Futurestudy. Hello student, आज हम बात करने जा रहे हैं CBSE जो बोर्ड Term 1 की एग्ज़ाम होने जा रहे हैं उसके बारे में। जो आपके एग्ज़ाम होने जा रहे हैं उसमें लेटेस्ट अपडेट आई पड़ी है गाइस। उसी इस वीडियो में हम उसी टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे WhatsApp group को ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं और Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है गाइस, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है गाइस। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आपका। गाइस ये आप देख सकते हैं जो CBSE की बोर्ड की एग्जाम होने वाली है Term 1 की, जो आपको इस आपके जो स्कूल में क्वेश्चन पेपर आएंगे वो क्वेश्चन पेपर एक घंटे पहले आने वाले और इस क्वेश्चन पेपर को खोलने के लिए आपके स्कूल के हेडमास्टर खोलेंगे और उनके पास एक आईडी और एक पासवर्ड मिलेगा जिसके थ्रू वो उसमें लॉगिन होके खोल सकते हैं। और इसे खोलने के लिए सात चरणों से गुजरना पड़ता है गाइस। ये आप ये देख सकते हैं, बड़ी अपडेट आ रही है, क्योंकि पहले ये होता था कि जो क्वेश्चन पेपर पहले स्कूल में आने से ये नुकसान होता था कि जो क्वेश्चन पेपर लीक हो जाते थे। लीक होने से ये दिक्कत आती है कि जो स्टूडेंट एग्जाम दे के आते हैं तो उनके एग्ज़ाम कैंसिल होने के चांस बढ़ जाते थे। तो इस साल की ये बड़ी अपडेट है, इस साल आपके पेपर लीक नहीं होंगे और आपको दोबारा एग्ज़ाम भी नहीं देना होगा, ना आपके एग्ज़ाम कैंसिल होंगे गाइस। और जो आपके एक घंटे पहले ये मिलेगी एक आईडी और एक पासवर्ड, उसके थ्रू ये लॉगिन होके ये खोला जाएगा गाइस। और ये सात चरणों से गुजारा जाएगा। और इसमें लेटेस्ट अपडेट ये भी आ रही है इसमें कि जो आपके एग्जाम होने वाले Term 1 वो आपके सिलेबस कम कर दिए गए हैं और आपके 50% सिलेबस रहेंगे और एमसीक्यू क्वेश्चन आने वाले हैं। और जो टेंथ के एग्जाम है 30 नवंबर से स्टार्ट है और ट्वेल्थ के 1 दिसंबर से स्टार्ट है। और आपको इसमें 2100 स्कूलें मिल रही है गाइस आपकी परीक्षा देने के लिए, और, और एक क्लास में सिर्फ 12 बच्चे बैठने के लिए अनाउंसमेंट्स की गई है गाइस। तो ये बड़ी अपडेट आ रही है। CBSE बोर्ड ने ये भी किया है कि जो आपके Term 1 Exam होने वाली है वो स्टूडेंट को पेंसिल का यूज नहीं करना है, उसमें ओनली पेन का यूज करना है। ब्लैक और ब्लू पेन, दो पेनों का यूज कर सकते हैं गाइस। और आप आंसर के लिए जो आपकी गोले वाली आंसर आती है उसमें आप गोला फिल कीजिएगा ब्लैक से या ब्लू से, आप ये दो पेन कर सकते हैं गाइस ये भरने के लिए OMR sheet. और पेंसिल का यूज मत कीजिएगा। और आपको ये 90 मिनट का पेपर होने जा रहा है गाइस। ये आपकी ओनली टाइमिंग 90 मिनट रहेगी, डेढ़ घंटे, इससे ज़्यादा नहीं रहने वाली है। और ये लेटेस्ट अपडेट आ रहा है जिससे आपकी पेपर लीक नहीं होगी और ये आपके स्कूल में एक घंटे पहले ही आने वाली है गाइस। तो ये काफ़ी बड़ी अच्छी बात है जिससे आपके एग्जाम कैंसिल होने के चांस कम हो जाएंगे और पेपर लीक नहीं होगा। ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस। इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।